जय हिंद साथियों, आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आज के सत्र पे। आज के सेशन में ना जी हम लोग पढ़ाई नहीं करेंगे, पढ़ाई नहीं करेंगे, लेकिन पढ़ाई से रिलेटेड बातें करेंगे। जी हाँ, वो पांच तरीके बताऊंगा मैं आपको। क्या जी, वो पांच तरीके जो वर्दी लेने के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, बहुत मददगार होगा। सिर्फ वर्दी लेने के लिए नहीं, छत्तीसगढ़ में जो भी एग्ज़ाम हो, चाहे cgvypam का हॉस्टल वार्डन हो, टीचर भर्ती हो, ये पांच तरीके आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसको अपने लाइफ में फॉलो करते हो ना, बहुत आपको हेल्पफुल मिलेगा। जी हाँ, अगर अगर आप लोग थंबनेल देख के आए ना, ये थंबनेल देख के आए हैं यहाँ पे, तो एकदम सही जगह और सही समय पे आए हैं। मैं आपको बहुत सटीक जानकारी दूंगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो हमारे वीडियो में, हमारे चैनल में जो नए हैं उनको मैं बता दूं कि कुछ नहीं, बस एक मिनट के लिए आप वीडियो देखें। कितना? एक मिनट, सिर्फ एक मिनट के लिए आप वीडियो देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे, मेरा प्रयास अच्छा लगे तो वीडियो आगे तक देखिए और कमेंट ज़रूर कीजिए कि सर वीडियो कैसा लगा। तो एक मिनट तक वीडियो देखें, मैं आपको बहुत सटीक जानकारी दूंगा। ओके जी, तो पहली बात है जो पांच तरीके बताया मैं, पांच तरीके में पहली बात है कि हमको ना जी क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है ये पता ही नहीं है। वो बोलते हैं ना बैला भैंसा टाइप का पढ़े जा रहे हैं, क्या पढ़ना है पता ही नहीं है। पढ़ रहे हैं, छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं तो ये वो ये वो पढ़ रहे हैं, लेकिन वही बात है कि क्या पढ़ना है और किसको छोड़ना है हमको आना चाहिए। कहने का मतलब, जैसे मान लो हम छत्तीसगढ़ एग्जांपल दे रहा हूँ, छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं, मान लो क्या पढ़ रहे हैं, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं, तो हमारा सही डायरेक्शन है ही नहीं है। ठीक है, सही डायरेक्शन नहीं है। सही डायरेक्शन मतलब क्या पढ़ना है और किसे छोड़ना है पता नहीं है, है ना। तो अब सर बोलोगे, सर वो सही तरीका क्या है, वो सही डायरेक्शन क्या है, वो सही क्या, कैसे नहीं लिखा रहा जी, वो सही डायरेक्शन क्या है, वो सही आपका डायरेक्शन क्या है जिससे हम पढ़ें। तो वो दो तरीके बताऊंगा मैं आपको। कितने? वो दो तरीके बताऊंगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सही डायरेक्शन पढ़ना क्या है और पढ़ना छोड़ना क्या है, इसके बारे में। तो वो दो तरीके, दो तरीके में आपका पहला तरीका देखो, पहला तरीका क्या है, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। कौन से? आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उसका क्या कीजिए आप एनालाइज कीजिए। क्या कीजिए? एनालिसिस कीजिए, एनालिसिस कीजिए। मतलब कि जो प्रीवियस ईयर को, जैसे छत्तीसगढ़ में पुलिस भर्ती में 2018 में हुआ, इससे पहले या 2013 में हुआ, इन क्वेश्चन को पहले आप लोग देखिए कि क्वेश्चन कैसे, ठीक है भाई 2018 और अभी में अंतर है कंपटीशन का, लेकिन एक अंदाज़ा तो होगा ना कि क्वेश्चन कैसे आए थे, क्वेश्चन कैसे आते हैं, इनका पता चलेगा। तो ये चीज़ें देखिए। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ जो cgvypam है, cgvypam के जितने भी एग्ज़ाम हुए, जितने भी अभी तक एग्ज़ाम हुए हैं, कब से, ज़्यादा नहीं पाँच साल का, पाँच साल पुराना पेपर उठाओ, उसको एनालाइज करो। एनालाइज करने से आपको पता चलेगा। जैसे मान लो एनालाइज से क्या होगा, जैसे कि छत्तीस एग्जाम्पल बता रहा हूँ, मान लो भारत का इतिहास पढ़े, क्या पढ़े, भारत का इतिहास। अगर पाँच साल का पेपर उठाओगे ना तो देखोगे मराठा काल, या आधुनिक भारत, है ना, इन सब चीज़ों से या आपका बौद्ध धर्म या जैन धर्म से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो हमको इन्हीं टॉपिक को पढ़ना है, सबको नहीं पढ़ना है, है ना। अगर क्या करेंगे तब, जब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का एनालाइसिंग करेंगे तब, उनको देखेंगे तब, उनको पढ़ेंगे हम लोग, एनालाइज करेंगे, विश्लेषण करेंगे, तब हमको पता चलेगा, है ना। तो पहली बात है। तो आप लोग सबसे पहले तो क्या करो, आपका प्रीवियस ईयर क्या करें, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लाओ और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, क्वेश्चन उठा के आप सॉल्व करो। अभी तक, अभी तक हमारे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती में सात लाख फॉर्म गया है। कितना? एक मोटा मोटा सात लाख और पॉइंट में है, लेकिन हम सात लाख मानते हैं। सात लाख में मैं बताऊं जी, दो लाखों को, लगभग दो से तीन लाख को तो सिलेबस के बारे में जानकारी नहीं है। सिलेबस होता क्या है, कितने कितने क्वेश्चन के आएंगे, वो उसके बारे में एक तनिक भी जानकारी नहीं है। तो भैया जी पढ़ रहे हैं ना, तो अच्छे से पढ़िए। ऐसा नहीं कि युद्ध लड़ने गए हैं हाथ में तलवार ही नहीं है, या तलवार की शिक्षा नहीं है। हाथ में तलवार है, पेन तो है आपके पास, लेकिन उसकी शिक्षा नहीं है, पेन को चलाना कैसे है, लिखना कैसे है। तो सबसे पहले आप सिलेबस देखिए। इसके लिए सिलेबस का प्लेलिस्ट में वीडियो डाला है, कहाँ पे आपका प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में वीडियो डाला है, वीडियो को पहले देखिए जो सिलेबस बताया हूँ, फिर उसके बाद देखिए कि हाँ छत्तीसगढ़ में कितना क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जीएस में कितना है, मैथ्स में कितना है, सारी चीज़ों को देखिए, फिर आप आगे बढ़िए, फिर जाके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। ठीक है, तो दो तरीके में पहला देख लिया हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, है ना। अब दूसरा तरीका, दूसरा तरीका क्या है, हमारे YouTube channel Chhattisgarh study zone को आप ज्वाइन कीजिए। अब सर इसको क्यों ज्वाइन करवा रहा हूँ? ज्वाइन इसलिए करवा रहा हूँ कि हमारे यूट्यूब चैनल में रोज़ रोज़ आपके छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती के और बाकी एग्ज़ामों से रिलेटेड, जैसे छत्तीसगढ़ पढ़ रहे हैं सब में आएगा, भारत का जीएस पढ़ रहे हैं सब में आएगा, उनका आपको रोज़ डेली वीडियो मिलता है। डेली आपका एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व होता है। वो एमसीक्यू क्वेश्चन ऐसे नहीं कि मैं कुछ भी उठा के बना दूँ, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन आपके लिए वहाँ पे लेके आता हूँ। साथ ही साथ अगर आप लोग साथ ही साथ प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में ना कहाँ पे, प्ले लिस्ट में अभी तक जो पढ़े हैं ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एमसीक्यू क्वेश्चन, वो एक बार ज़रूर देखिए। लगभग जैसे भूगोल पढ़े हैं तो लगभग तीस चालीस वीडियो होगा, उन वीडियो को आप देखिए, आपको खुद लगेगा कि सर यहाँ से बहुत हेल्पफुल मिल रहा है, बहुत मददगार हो रहा है। पीवाई क्वेश्चन बहुत है वहाँ पे और बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अब ज्वाइन करने इसलिए बोल रहा हूँ, ज्वाइन करोगे ना तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती का आपको फ्री में क्लास दिया जा रहा है। अब फ्री में क्लास के लिए वीडियो कहाँ से मिलेगा, वीडियो कहाँ से मिलेगा, चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखेंगे वहाँ से वीडियो मिलेगा। पीडीएफ कहाँ से मिलेगा, तो पीडीएफ आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, या फिर आप मेरा मोबाइल नंबर है वहाँ पे आप कमेंट करो सेंड पीडीएफ, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक, तो बात यहाँ पे पहली बात कर ली हम लोग। पहला तरीका क्या है आपका, पढ़ना क्या है और क्या नहीं पढ़ना है ये पता होना चाहिए। सही बात है, इतनी जानकारी होना चाहिए, है ना। अब सेकंड, दूसरी बात है ऑब्जेक्टिव। क्या है आपका ऑब्जेक्टिव। अब ऑब्जेक्टिव क्या है, देखो, एक योद्धा होता है, कौन? योद्धा, है ना। ऑब्जेक्टिव के बारे में बता रहा हूँ। योद्धा क्या होता है? योद्धा जो है, अगर उसको बचपन से तलवार सिखाया जाए, योद्धा को बचपन से तलवारबाजी सिखाया जाए, तलवारबाजी सिखाए बचपन से, तलवारबाजी सिखाए, लेकिन अगर वो युद्ध में जाता है, कहाँ? युद्ध में जाता है, युद्ध में जाने पे उसको क्या पकड़ा दिया? गदा पकड़ा दिया, तो क्या वो युद्ध लड़ेगा? हाँ, वो युद्ध लड़ेगा, लेकिन अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएगा। क्या नहीं दे पाएगा? अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएगा, क्योंकि वो सीखा है तलवारबाजी और उसको तुम पकड़ा दिए क्या? गदा, तो कहाँ से देगा? तो कहानी वही है हमारे पास कि हम लोग पढ़े हैं अभी तक ग्यारहवीं बारहवीं कॉलेज हो गया है, वहाँ पर क्या पढ़े? थ्योरी पढ़े हैं। क्या पढ़े जी? ऐसा करके थ्योरी पढ़े हैं, है ना। अब थ्योरी पढ़े हैं, अब हम क्या पढ़ रहे हैं अभी? ऑब्जेक्टिव। तो बात वही है कि थ्योरी पढ़े हैं, अब ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे हैं, तो हमारा आदत क्या है थ्योरी पढ़ने का। तो हम जब पेपर दिलाने जाते हैं तो ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, ए ऑप्शन दिया है, बी ऑप्शन दिया है, सी ऑप्शन दिया है, डी। अब हम लोगों को ए पता है, क्वेश्चन तो पता है, लेकिन ए और बी में कंफ्यूज है, वही कहानी होता है। तो कहने का मतलब आप जितना ऑब्जेक्टिव लगाओगे, जितना ऑब्जेक्टिव, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल मिलेगा, बहुत मददगार सिद्ध होगा। पेपर में आपको पेपर से जाने से पहले अभी बहुत समय है, लगभग चार से पाँच माह समय है, आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, बहुत हेल्पफुल मिले। ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो घंटा आप डेली ऑब्जेक्टिव सॉल्व कीजिए, चाहे cgvypam हो, चाहे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो। ठीक, तीसरी बात है, तीसरी बात है क्या है आपका रिवीजन। क्या है? रिवीजन। अब रिवीजन से आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। आप लोग डेली जाते हो कहाँ? ग्राउंड, ये है आपका ग्राउंड, ठीक है, मैदान जाते हैं, रोज़ जाते हैं मैदान, और मैदान में आप लगभग पाँच से छः राउंड लगाते हो, पाँच से लगभग मान लो मोटा मोटा पाँच से छः राउंड। भाई एक राउंड लगाना ग्राउंड में ना बहुत बड़ी बात, जब एक राउंड ऐसे दौड़ते दौड़ते आएंगे ना यहाँ पे, अरे एक राउंड हो गया, अरे फिर ऐसे दौड़ते दौड़ते आएंगे दो राउंड हो गया, गिनती गिनते हैं ना, जो नए नए हैं जिनको थोड़ा सा, और जो जिनका फिटनेस अच्छा है जो दौड़ने में, उनकी बात नहीं बोल रहा हूँ, एक मीडियम की बात बोल रहा हूँ ना। तो पाँच से छः राउंड लगाना भी बहुत बड़ी बात है। तो क्या करते हैं, पाँच से छः राउंड लगाए, अब लगभग चार से पाँच दिन हम लोग क्या कर दिए, गैप कर दिए, नहीं गए। अब छठवां दिन अगर ग्राउंड जाते हैं, कहाँ जाते हैं, राउंड ग्राउंड जाते हैं, है ना, ग्राउंड जाते हैं, कहाँ पे जाते हैं जी, ग्राउंड। तो ग्राउंड जाएंगे तो छठवां दिन जो पाँच से छः राउंड लगा रहे हैं वो कितने राउंड में कंप्लीट होगा, वो दो से तीन राउंड, क्योंकि आप तीन से चार दिन गैप कर दिए, चार से पाँच दिन, अब उसके बाद जा रहे हो तो दो से तीन राउंड ही लगेगा, वो एकाएक नहीं लगेगा। तो कहने का मतलब मैं आपको ये समझाने चाह रहा हूँ कि भाई हम जो तरीका से पढ़ रहे हैं, मतलब हम पढ़ाई तो कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन रिवीजन नहीं कर रहे हैं, है ना, रिवीजन नहीं कर रहे हैं। रिवीजन नहीं करने से क्या होगा, सब चीज़ें भूल जाओगे, सब चीज़ें भूल जाओगे। इसलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, मान लो सुबह मेरा नौ बजे रोज़ वीडियो डलता है, नौ बजे डला तो चौबीस घंटे में उसको एक बार रिवीजन कर लो। आपको जैसा समय मिले एक बार रिवीजन कर लो। रिवीजन बहुत ज़रूरी, चौबीस घंटे में एक बार रिवीजन बहुत ही ज़रूरी है। ट्रिपल आर का रूल अगर नहीं पता हो तो ट्रिपल आर के बारे में आप लोग मैसेज करना, कमेंट करना, मैं आपको इसका अलग से एक वीडियो बना दूंगा ट्रिपल आर क्या होता है, है ना। तो आपको रिवीजन ज़रूरी है। वही बात है, आगे पार्ट पीछे सपाट वाली कहानी हो जाएगा, इसलिए आपको डेली रिवीजन करना है। कितना डेली रिवीजन करना है। चौथी बात, चौथी बात क्या है, आपका टेस्ट सीरीज। ठीक, टेस्ट सीरीज। अब देखो टेस्ट सीरीज इसलिए बोल रहा हूँ, अब आपको मान लो पंद्रह सौ मीटर दौड़ना है, ठीक, कितना पंद्रह सौ मीटर, कितने में दौड़ना है, समय में पाँच चालीस में जाना है, पाँच मिनट चालीस सेकंड में दौड़ना है। तो पंद्रह सौ सब लोग दौड़ लेंगे, सब लोग दौड़ लेंगे, लेकिन ये पाँच चालीस में पूरा नहीं कर पाएंगे ना। सब दौड़ लेंगे, सब दौड़ लेंगे, लेकिन पाँच चालीस में हो सकता है पंद्रह सौ को आदमी एक घंटे में दौड़ रहा हो, आधे घंटे में दौड़ रहा हो, बीस मिनट में, लेकिन हमको दौड़ना कहाँ है, पाँच चालीस में। कहानी वही है, जो पंद्रह सौ को पाँच चालीस में दौड़ लिया वही विनर है, है ना। तो उसी प्रकार हमारा टेस्ट सीरीज ये मददगार सिद्ध करता है कि हमें पेपर में मिलेगा दो घंटा, कितना मिलेगा, ओनली टू घंटे, टू हॉर्स मिलता कितना है, दो घंटा। अब देखो पेपर में रहेगा छत्तीसगढ़, जीएस, मैथ्स, रीजनिंग सब रहेगा सिलेबस के हिसाब से, है ना, मैथ्स रीजनिंग सब बनाएंगे, लेकिन उस दो घंटे में जो बना लिया वही किंग है, वही वर्दी लेके जाएगा वो दो घंटे में। तो जितना आप लोग टेस्ट सीरीज़ दोगे ना जी, जितना आप लोग टेस्ट सीरीज़ दोगे उतना आप लोगों के लिए क्या होगा, हेल्पफुल रहेगा। जितना चाहे कहीं से भी टेस्ट सीरीज़ दो, आप टेस्ट सीरीज़ दो, आपके लिए बहुत मददगार सिद्ध होगा, आपके पेपर के लिए वर्दी लेने के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, कोई भी एग्ज़ाम हो। टेस्ट सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि वो दो घंटे का खेल खेलना ना, वो खेला हो जाएगा, नहीं तो फिर ये दो घंटे का खेल खेलना सिखाता ही। ये दो घंटे का अहमियत मेरे को बहुत पता है, बहुत ज़्यादा, मैं क्या बताऊँ अब कितने नंबर से क्या से चुका हूँ, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये दो घंटे का खेलना। थोड़ा सा मेरे से भी गड़बड़ हो जाता है, उसको सुधारा हूँ कोई एक दो एग्ज़ाम में। तो यही दो घंटे का खेल खेलना, आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है। अब सर टेस्ट सीरीज कहाँ से कैसे ज्वाइन करें, तो हमारे यूट्यूब चैनल में Cg Studyzone में आपके लिए रोज़ रोज़ कब, रविवार को आपके लिए टेस्ट सीरीज लेके आएंगे। क्या लेके आएंगे, टेस्ट सीरीज लेके आएंगे। रोज़ रविवार को आपके लिए टेस्ट सीरीज लेके आएंगे। लेकिन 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 इसके लिए आपको फीस देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा? फीस देना पड़ेगा, है ना, फीस देना पड़ेगा। अब बोलोगे सर फीस ले रहे हैं तो मैं ज़्यादा चार्ज नहीं कर रहा हूँ, आपसे सिर्फ पाँच रुपये चार्ज करूँगा पर टेस्ट, पर टेस्ट के लिए पाँच रुपये चार्ज। और ये पाँच रुपये इसलिए जी, मैं भी एक स्टूडेंट हूँ और ये जो pdf तैयार करना होता है ना और क्वेश्चन बनाने के लिए बहुत दिक्कत होता है। इसको मैं दो चार ऐसे स्टूडेंट है उनको देता हूँ जिनको pdf अच्छे से बनाना आता है, उनको pdf दे देता हूँ, वो क्वेश्चन में निकाल के देता हूँ, वो pdf बनाते हैं, उनको मेरे को पैसा देना पड़ता है। उनको भाई वो लोग भी फ्री में नहीं करेंगे, उनको भी तो कुछ देना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं ज़्यादा नहीं, आपके लिए पाँच रुपये पर टेस्ट रखा हूँ। जिनको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है, संडे को हर रविवार को होगा। कब होगा? हर रविवार को। ये मेरा mobile number seven five double six one double nine two six zero, यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, pdf के लिए मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे ये फ़ोनपे नंबर है, इसमें आप फ़ोनपे भी कर सकते हैं। फ़ोनपे करने के बाद स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप करिए, मैं आपको टेस्ट सीरीज का हर रविवार को आपको क्या कर दूंगा, लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। ये लिंक होगा, प्राइवेट होगा, है ना, आपको आप सिर्फ अपने पास रख सकते हैं, ठीक है, किसी को दूसरे को नहीं शेयर कर सकते। ये प्राइवेट होगा, आपको हर शनि रविवार को मिल जाएगा। लेकिन इस नंबर पे आपको फ़ोन पे करना होगा, स्क्रीनशॉट भेज देना, मैं दे दूँगा, ठीक है। और जिसके अब भाई जिसको पाँच रुपया भी अपने टीचर के अपने अपने लिए, मेरे लिए नहीं है, ये आपके लिए, ये पाँच रुपया ना आपके लिए पाँच रुपया अगर दे के आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रहे हो ना, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा मैं। पाँच रुपये तो हम लोग ऐसे ही फेंक देते हैं, है ना। अब ये पाँच रुपये लेने का कारण यही है कि मेरे को pdf बनाने के लिए दूसरे को देना पड़ता है, इसलिए मैं आपसे पैसा ले रहा हूँ और कुछ नहीं है। तो ये पाँच रुपये आप अपने लिए लगाओ, काम यूज़ होगा आपके लिए बहुत ज़्यादा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन लेके आऊँगा और टॉपिक नहीं बताऊँगा कौन से टॉपिक से, है ना। टॉपिक पता चलने से आदमी थोड़ा सा रिवाइज़ हो जाता है ऐसा। और या तो फिर जो जो हम लोग पढ़े हैं या मैं जो टेस्ट सीरीज रहेगा एक दिन दो दिन पहले मैं आपको टॉपिक बता दूंगा, तो उसको आप लोग रिवाइज़ कर लेना और रिवाइज़ करके आप पेपर टेस्ट सीरीज दिलाना। लेकिन मेरा मानना ये है कि आप जब टेस्ट सीरीज़ दिला रहे हो ना तो चीज़ों को रिवाइज़ मत करो। जैसा मान लो कल टेस्ट है तो आज रिवाइज़ मत करो, वैसे में क्या होगा वो तो तत्काल तत्काल हो जाएगा, चौबीस घंटा हुआ नहीं है आप उसको रिविजन नहीं किया, आप पेपर में वहाँ पे जाके बना के आ जाओगे। ऐसा नहीं, उसको रहन दो। टेस्ट सीरीज दिलाने जब भी जाओ ना तो बिना पढ़े हुए जाओ। ये देखो ना आपको कितना रिकॉल होता है, कितना नंबर आप गेन कर पाते हो, कितना नंबर आप बना पाते हो। ये होता है मेन टेस्ट सीरीज का, क्योंकि पेपर हाल में वही होता है ना। तो आप लोग टेस्ट सीरीज के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है, एक बार रिपीट करता हूँ, seven five double six one double nine two six zero. यहाँ पे आप फ़ोन भी कर सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीनशॉट करके आपका क्या कर सकते हैं, pdf टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक। अब लास्ट बात, लास्ट और पांचवी बात, पांचवी बात क्या है, पांचवी बात, पांचवी बात ये है, लास्ट और पांचवी बात दो तरीके हैं। एक तो तरीका यूट्यूब, क्या है आपका यूट्यूब चैनल ज्वाइन करो, कि यूट्यूब चैनल, हमारे यूट्यूब चैनल ज्वाइन करो, वहाँ पे क्या है आपको, वहाँ पे अब सर बोलोगे ये कैसा तरीका है, यूट्यूब चैनल ज्वाइन करवा रहा हूँ, यहाँ पे बता रहा हूँ, यहाँ पे telegram channel है और एक व्हाट्सअप हमारा मोबाइल नंबर है। यहाँ पे आपको डेली क्या मिलेंगे, करेंट मिलेंगे, करेंट मिलेंगे डेली आपको फ्री में pdf मिलेगा। कैसे मिलेगा? फ्री में आपको pdf मिलेगा। यहाँ पे आपको फ्री में वीडियो मिलेगा और ये जो वीडियो और करेंट है ना, आपको बहुत सटीक चीज़ें लेके आता हूँ मैं ना, ऐसा उलझुल चीज़ें नहीं लेके आता। मैं सोचता हूँ कि आप लोग वर्दी लो, माँ बाप का नाम रोशन करो, यही सोचता हूँ। इसीलिए मैं अच्छे से अच्छे कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। इसीलिए बोल रहा हूँ आप चैनल, चैनल ज्वाइन करो और चैनल ज्वाइन करने के साथ साथ टेलीग्राम या व्हाट्सअप ज्वाइन करो, आप डेली आपको करेंट और pdf प्राप्त होगा, वो भी फ्री में, है ना जी। तो कहानी ये है कि ये जो पांच तरीके हैं ना, पांच तरीके अपने जीवन में फॉलो करो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत हेल्पफुल मिलेगा। जब होता क्या है ना, जब ऐसा नहीं बोलना चाहिए लेकिन बता रहा हूँ मैं, रूबरू करा रहा हूँ आदमी को अपने वास्तविकता से कि जब आपका सपना टूटेगा ना, और जब आप यहाँ से खाली हाथ जाओगे, यहाँ से खाली हाथ जब अपने पढ़ाई से दूर चले जाओगे और लापरवाही के कारण, किनके कारण, आप अपने लापरवाही के कारण, और जब अपनी किताबों को एक बोरिया बिस्तर में समेटते रहोगे ना, कहाँ बोरिया बिस्तर में समेटते रहोगे, तब जिम्मेदारी का बोझ समझ में आएगा। इसलिए समय रहते पढ़ लो, है ना, समय रहते पढ़ लो, क्योंकि सिर्फ फिजिकल निकालने से नहीं होगा। अधिकतर देखा हूँ स्टूडेंट फिजिकल फिजिकल करते हैं, भाई फिजिकल निकालने से नहीं होगा, कंपटीशन इतना है कि हमको पढ़ना पड़ेगा। तो अच्छे से पढ़ लो, नहीं तो फिर बाद में पछतावा हो जाएगा। बहुत पोस्ट होता है पाँच हज़ार, है ना। तो मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए मददगार सिद्ध हुआ हो, तो प्लीज़ कमेंट में ज़्यादा नहीं, क्या, क्या, क्या लिखना है जी, आपको जय हिंद लिख दीजिए, यही बहुत है। जय हिंद लिखिए, मेरे को बहुत खुशी मिलता है जब जय हिंद का रिप्लाई देता हूँ और एक फैक लगाता हूँ तो, ठीक है जी। तो जय हिंद साथियों, धन्यवाद।